हेलो फ्रेंड्स, जय बाबा जी की। आज इस वीडियो में मैं आपको करवा चौथ के व्रत की डेट बारे बताने जा रही हूँ, करवा चौथ के बारे में बताने जा रही हूँ। करवा चौथ किस दिन रखा जाएगा, करवा चौथ का व्रत, जाने shubh muhurat, पूजा विधि और पौराणिक कथा। karwa chauth2023 डेट। सुहागन महिलाओं के लिए करवा चौथ का व्रत बहुत खास होता है और पूरे साल महिलाएं इस खास दिन का इंतजार करती हैं। इस दिन महिलाएं निर्जला व्रत रखती हैं। वह बगैर कुछ भी खाए पिए निर्जला व्रत रखती हैं। भगवान से अपने पति की लंबी उम्र की कामना करती हैं और सुंदर सुंदर वस्त्र पहनकर तैयार होती हैं। सुंदर सुंदर वस्त्र पहनकर चंद्रमा की पूजा करने के साथ ही अपने पति का आशीर्वाद भी लेती हैं। ऐसे में इस साल करवा चौथ का व्रत, करवा चौथ का त्योहार कब मनाया जाएगा, इसकी शुभ तिथि क्या है, करवा चौथ का जो shubh muhurat है वो किस समय का है और इसकी पूजा की विधि क्या है, आइए हम आपको सब बताते हैं। इस साल करवा चौथ का जो त्योहार है वो 1 नवंबर 2023 को मनाया जाएगा। हालांकि चतुर्थी तिथि इकतीस अक्टूबर 2023 मंगलवार को रात साढ़े नौ बजे से शुरू हो जाएगी। नाइन आवर थर्टी मिनट से शुरू हो जाएगी, जो कि 1 नवंबर रात को नौ बज के उन्नीस बजे तक रहेगी। 1 नवंबर रात को नाइट को नाइन ओ क्लॉक नाइनटीन मिनट तक रहेगी। ऐसे में करवा चौथ का व्रत 1 नवंबर को ही किया जाएगा। पूजा करने का जो shubh muhurat है वो शाम को पाँच बजकर छत्तीस मिनट से लेकर छः बजकर चौरंजा मिनट तक रहेगा, यानी कि फाइव आवर थर्टी सिक्स मिनट से लेकर सिक्स आवर फिफ्टी फोर मिनट तक रहेगा। करवा चौथ के दिन सुबह सबसे पहले जल्दी उठकर स्नान करके साफ सुथरे कपड़े धारण करें।
भगवान का ध्यान कर व्रत का संकल्प लें और दिन भर निर्जला व्रत करें। पूजा के दौरान घर के मंदिर की दीवार पर गेहूं से फलक बनाएं और फलक पर करवा का चित्र बनाकर शाम के समय माता पार्वती और शिव जी की तस्वीर लगाकर पूजा अर्चना करें। पूजा की थाली में दीप, सिंदूर, अक्षत, कुमकुम, रोली, सुहाग का सामान और मिठाई रखें और मिठाई के मिट्टी के करवे में जल भर कर पूजा करें और करवे को खमनी बांधें। इसके बाद चांद निकलने के बाद चंद्रमा को अर्घ दें और छलनी से चांद को देखने के बाद अपने पति देव को देखें। उनका आकर करवा चौथ का अपना जो व्रत है वो पूर्ण करें। करवा चौथ की जो कथा है अब मैं आपको उसके विषय में बताती हूँ। करवा चौथ की जो कथा है, एक साहूकार था। बहुत समय पहले की बात है, एक साहूकार के सात बेटे और उसकी एक बहन करवा थी। सभी सातों भाई अपनी बहन से बहुत प्यार करते थे, जहाँ तक कि वह पहले उसे खाना खिलाते और बाद में स्वयं खाते थे। एक बार उसकी बहन ससुराल से मायके आई हुई थी। शाम को भाई जब अपना व्यवहार बवास बंद करके घर आए तो देखा कि उनकी बहन बहुत व्याकुल थी। सभी भाई खाना खाने बैठे और अपनी बहन से भी खाना खाने का आग्रह करने लगे, लेकिन बहन ने बताया कि उसका आज करवा चौथ का निर्जला व्रत है और वह खाना सिर्फ चंद्रमा को देखकर उसे अर्घ देकर ही खा सकती है। चूँकि चंद्रमा अभी तक नहीं निकला, इसलिए वह भूख प्यास से ही व्याकुल हो उठी है। सबसे छोटे भाई को अपनी बहन की हालत देखी नहीं जाती।
और वह दूर पीपल के पेड़ पर एक दीपक जलाकर छलनी की ओर में रख देता है। दूर से देखने पर वह ऐसा प्रतीत होता है जैसे चतुर्दशी का चांद उदित हो रहा हो। इसके बाद भाई अपनी बहन को बताता है कि चांद निकल आया है, तुम उसे अर्घ देने के बाद भोजन कर सकती हो। बहन खुशी के मारे सीढ़ियों पर चढ़कर चांद को देखती है, उसे अर्घ देकर खाना खाने बैठ जाती है। वह पहला टुकड़ा मुंह में डालती है तो उसे छींक आ जाती है, दूसरा टुकड़ा डालती है उसके मुंह में बाल निकल, उसकी रोटी में बाल निकल जाता है। जैसे ही तीसरा टुकड़ा मुंह में डालने की कोशिश करती है, उसके पति की मृत्यु का समाचार उसे मिलता है। वह बुखला जाती है। उसकी भाभी उसे सच्चाई से अवगत कराती है कि उसके साथ ऐसा क्यों हुआ। करवा चौथ का व्रत गलत तरीके से टूटने के कारण देवता उससे नाराज हो गए हैं और उन्होंने ऐसा किया है। सच्चाई जानने के बाद करवा निश्चय करती है कि वे अपने पति का अंतिम संस्कार नहीं होने देगी और अपने स्थिर से उन्हें पुनर्जीवित दिला करेगी। वह पूरे साल तक अपने पति के शव के पास बैठी रहती है, उसकी देखभाल करती है, उसके ऊपर उगने वाली सुई मना घास को एकत्रित करती जाती है। एक साल बाद फिर करवा चौथ का दिन आता है। उसकी सभी भाभियाँ करवा चौथ का व्रत रखती हैं। जब भाभियाँ उसे आशीर्वाद लेने आती है तो वह प्रत्येक भाभी से जम सुई ले लो, पिए सुई दे दो, मुझे भी अपनी जैसी सुहागन बना दो, ऐसा आग्रह करके कहती है। लेकिन हर बार भाभी उसे अगली भाभी से आग्रह करने को कहकर आगे चली जाती है। इस प्रकार जब छठी भाभी नंबर की भाभी आती है तो करवा उससे भी यही बात दोहराती है। ये भाभी उसे बताती है कि चूँकि सबसे छोटी भाई की वजह से उसका व्रत टूटा है, अंत उसकी पत्नी में शक्ति है कि वह तुम्हारे पति को दोबारा जीवित कर सकती है, इसलिए जब वे आए तुम उसे पकड़ लेना और जब तक वह तुम्हारे पति को जिंदा ना कर दे उसे नहीं छोड़ना। ऐसा कहकर करवा वह चली जाती है। सबसे अंत में छोटी भाभी आती है। करवा उससे भी सुहागन बनने का आग्रह करती है, लेकिन वह टाल मटोल करने लगती है। इसे देखकर करवा उन्हें जोर से पकड़ लेती है और अपने सुहाग को जिंदा करने के लिए कहती है। भाभी उससे छुड़ाने के लिए नोचती है, घसोड़ती है, लेकिन करवा नहीं छोड़ती। अंत में उसकी तपस्या को देखकर भाभी पसीज जाती है और अपनी छोटी उंगली को चीर कर उसमें से अमृत उसके पति के मुंह में डाल देती है। करवा का पति तुरंत श्री गणेश श्री गणेश कहता हुआ उठ बैठता है। इस प्रकार प्रभु कृपा से उसकी छोटी भाभी के माध्यम से करवा को अपना सुहाग मिल जाता है। हे श्री गणेश आए माँ गौरी, जिस प्रकार करवा को चिर सुहागन का वरदान आपसे मिला, वैसे ही सभी सुहागनों को मिले। ये कथा सुनने वालों को भी, कहानी सुनने वालों को भी सदा सुहागन रखना, उनकी जीवन की सभी खुशियां उन्हें देना। हे गणेश भगवान जी, हे गणेश भगवान जी। हेल फ्रेंड्स, अगर आपको मेरी ये वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ इसे लाइक ज़रूर करें और मेरे चैनल को भी सब्सक्राइब ज़रूर करें और साथ में बेल आइकन भी प्रेस करें ताकि जो कि मेरे अगला नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल सके। Thank you for watching. आपने कमेंट करके भी मुझे बताना कि आपको मेरी ये वीडियो कैसे लगी। जय श्री गणेश, जय बाबा बालकनाथ जी की।